Namskar Dosto, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Examtablet में। दोस्तों, Jharkhand में एएनएम और जीएनएम का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था इस साल 2022 में, तो इसमें सेकेंड राउंड का counselling अभी चल रहा है और जीएनएम में एडमिशन के लिए चल रहा है। और फाइनली यहाँ पे आपका जो वैकेंट सीट मैट्रिक्स है कैटेगरी वाइज गवर्नमेंट कॉलेज का, यहाँ पे रिलीज़ हो चुका है। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो कैंडिडेट्स फर्स्ट राउंड counselling में पार्टिसिपेट किए थे और उन्होंने एडमिशन ले लिया है, तो क्या वे सेकेंड राउंड counselling में अभी जो चल रहा है जीएनएम के लिए उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और ये भी इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो कैंडिडेट्स फॉर्म फिलअप करते वक्त एएनएम सेलेक्ट किए थे वे यहाँ पे जीएनएम का जो counselling अभी चल रहा है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि जो आपका यहाँ पे वैकेंट सीट मैट्रिक्स है कैटेगरी वाइज गवर्नमेंट कॉलेज में कहाँ पे कितनी सीटें बची हुई है। यहाँ पे फर्स्ट राउंड का जो counselling कंप्लीट हुआ उसके बाद देखिए आपका जो वैकेंट सीट बचा हुआ है अभी तक, तो देखिए धनबाद में टोटल जो आपका बचा हुआ है ये सात सीटें अभी तक वैकेंट हैं, जिसमें कि अनरिजर्व्ड कैटेगरी में तीन सीटें अभी तक हैं और एसटी में तीन सीटें अभी तक वैकेंट है और बीसी वन में आपका एक सीट अभी वैकेंट है। अगर बात करें जमशेदपुर की तो देखिए यहाँ पे आपका अनरिजर्व्ड कैटेगरी में तीन और एससी में आपका वन है और एसटी में भी दो सीटें अभी तक वैकेंट है, बीसी वन में एक सीट और बीसी टू में आपका एक सीट है वैकेंट और ईडब्ल्यूएस में भी यहाँ पे एक सीट वैकेंट है। टोटल यहाँ पे देखिए नौ सीटें वैकेंट है अभी तक। और रिम्स रांची की बात करें तो यहाँ पे देखिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी में आपका सात सीटें अभी तक वैकेंट है और एसटी में दो और एससी में यहाँ पे एक और बीसी टू में आपका एक सीट यहाँ पे वैकेंट है और ईडब्ल्यूएस में दो सीटें यहाँ पे अभी तक वैकेंट है। टोटल मिला के देखिए आपका तेरह सीट यहाँ पे वैकेंट है रिम्स रांची में जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए। और देखिए यहाँ पे जो आपका टोटल सीट यहाँ पे वैकेंट है तो टोटल देखिए आपका 29 सीट अभी वैकेंट है फर्स्ट राउंड counselling कंप्लीट होने के बाद। देखिए टोटल अगर तीनों कॉलेज से यहाँ पे मिला के आपका जो टोटल सीट था ये टोटल 120 यहाँ पे सीट था, जिसमें कि 29 अभी तक वैकेंट है। दोस्तों यहाँ पे देखिए इसका जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ सेकेंड राउंड counselling का, तो इसमें एक चीज़ लिखा हुआ था कि वैसे अभ्यर्थी जो प्रथम चक्र साक्षात्कार से नामांकित हैं तथा रिक्त बचे सीटों पर संस्थान परिवर्तन कराना चाहते हैं वे भी इस साक्षात्कार में शामिल हो सकते हैं। तो देखिए जो कैंडिडेट्स फर्स्ट राउंड counselling में जिनको कॉलेज मिल चुका है वे भी सेकेंड राउंड counselling में यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और ऐसा करने पर क्या होगा, यदि द्वितीय साक्षात्कार में उन्हें सीट आवंटित होता है तो उन्हें नए आवंटित संस्थान में नामांकन लेना अनिवार्य होगा, क्योंकि उनके पूर्व का नामांकन स्वतः रद्द हो जाएगा। तो देखिए अगर आपको फर्स्ट राउंड counselling में यहाँ पे सीट अलॉटमेंट हो चुका है, आपने एडमिशन ले लिया है, फिर भी आप चाहते हैं कि यहाँ पे आप सेकेंड राउंड का counselling करें जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए, तो फिर आप इसमें कर सकते हैं। और देखिए उसमें होगा क्या कि अगर यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है जीएनएम का, तो देखिए आपका जो पहले का जो आपका एडमिशन है, नामांकन है, ये स्वतः रद्द हो जाएगा और जहाँ पे आपको न्यू सीट अलॉटमेंट होगा वहाँ पे आपको एडमिशन लेना अनिवार्य हो जाएगा। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट्स ये भी कमेंट कर रहे थे कि उन्होंने फॉर्म फिलअप करते वक्त जीएनएम सेलेक्ट नहीं किया था, एएनएम सेलेक्ट किया था, तो क्या वे जीएनएम का जो अभी counselling चल रहा है सेकेंड राउंड का, तो उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो देखिए इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ था इसमें क्या लिखा हुआ था कि अभ्यर्थियों को शैक्षणिक एवं अन्य अर्हताओं के आलोक में साक्षात्कार के समय एएनएम एवं जीएनएम दोनों पाठ्यक्रमों में से एक पाठ्यक्रम चयन करने का विकल्प दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप फॉर्म फिलअप करते वक्त अगर आपने एएनएम सेलेक्ट किया था कोर्स में, तो भी आप यहाँ पे जीएनएम का counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सेकेंड राउंड जो अभी चल रहा है। लेकिन देखिए यहाँ पे जीएनएम का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है। आपको मिनिमम कितना होना चाहिए, फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए जो आपका क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है इसके लिए, जो कि आपका टेन प्लस टू है। देखिए टेन प्लस टू में मिनिमम आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। साथ ही देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि इंग्लिश में इंडिविजुअली कितना होना चाहिए, फोर्टी परसेंट आपको मार्क्स होने चाहिए। तो ये अगर कंडीशन आप फुलफिल करते हैं और अगर आप फॉर्म फिलअप करते वक्त एएनएम सेलेक्ट किए हैं कोर्स में, तो भी आप यहाँ पे जीएनएम का जो सेकेंड राउंड का counselling चल रहा है इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को Like करें, Share करें और अगर आप हमारे इस चैनल में नए भी हो रहे हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो नहीं किया है तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो फिर आप हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में भी जाके इसको फॉलो कर सकते हैं।